दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 18 फरवरी की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छक्के जड़ने वाले भारतीय कप्तान कौन हैं? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में जापान को पीछे करके कौन सा देश तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल Germany is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है, I N S Jatayu naval base कहाँ बनाया जाएगा? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा लक्षद्वीप में, यानी कि A is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बरसिंगा सर सौर ऊर्जा संयंत्र का शिलान्यास किया है? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों राजस्थान में, यानी कि C is the right answer. Question number four है, हाल ही में बोइंग डिफेंस इंडिया के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो राइट आंसर रहेगा निखिल जोशी, यानी कि A is the right answer. Question number five है, हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले दूसरे खिलाड़ी कौन बने हैं? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों आर अश्विन, यानी कि C is the right answer. आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। इसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप कितनी बार भी इस PDF को पढ़ सकते हैं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको तुरंत ही मिल जाएगी। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने विश्व के सर्वश्रेष्ठ प्रौद्योगिकी बैंक का पुरस्कार जीता है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा साउथ इंडियन बैंक ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में नौसेना अभ्यास मिलन का बारहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा विशाखापट्टनम, यानी कि C is the right answer. Question number eight है, हाल ही में जारी नवीनतम फीफा रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम कौन से स्थान पर रही है? दोस्तों आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एक सौ सत्तरवें स्थान पर, यानी कि C is the right answer. Question number nine है, हाल ही में भारत और किस देश के केंद्रीय बैंकों ने यूपीआई एनपीआई को जोड़ने के लिए समझौता किया है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भारत और नेपाल ने, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में प्रबोवो सुबियांतो किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक भी जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ में, भाई बहन के साथ में भी इस सेशन को जरूर शेयर करिएगा। सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर ये वीडियो रेगुलर आती है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों इंडोनेशिया, यानी कि सी राइट आंसर रहने वाला है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में सोलहवीं विश्व सामाजिक मंच की बैठक शुरू हुई है? तो राइट आंसर रहेगा B Nepal is the right answer. Question number बारह है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना का शुभारंभ हुआ है? तो बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा Rajasthan is the right answer. Question number thirteen है, आयकर विभाग ने किस राजनीतिक दल के बैंक खातों को फ्रीज किया जिसके बाद इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल ने कुछ रोक हटा दी है? तो थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कांग्रेस के, यानी कि बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, किस अदालत ने फैसला सुनाया कि राज्यों में डिप्टी सीएम की नियुक्ति असंवैधानिक नहीं है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत मार्ट की आधारशिला कहाँ रखी है? पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा Dubai is the right answer. सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क कोष की पहली बैठक कहाँ हुई है? दोस्तों सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वॉशिंगटन डीसी में, यानी कि एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने ई जागृति पोर्टल लॉन्च किया है? सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ministry of consumer affairs, food and public distribution. तो राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, 59वें दक्षिण पूर्व एशियाई सेंट्रल बैंक गवर्नर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो सही उत्तर रहेगा Mumbai is the right answer. Question number 19 है, लोकतंत्र सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या है? 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इकतालीसवीं, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, पीएम मोदी अपने कार्यकाल के दौरान किस देश की दूसरी बार यात्रा पर गए हैं? तो सही उत्तर रहेगा कतर, यानी कि A is the right answer. देखिए 20 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। और प्यारे दोस्तों आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपनी पहली luxury train dream of desert शुरू करने की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, दुनिया में सबसे ज़्यादा पीने का पानी किस देश में है? इसके लिए 5 सेकंड का समय आपको मिलता है, तो जल्दी से आंसर बताइए। प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ब्राज़ील, यानी कि D is the right answer. कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, पीएम मोदी द्वारा यूएई में, अ, उद्घाटन किए गए बीएपीएस हिंदू मंदिर का निर्माण वास्तुकला की किस शैली में किया गया है? तो राइट आंसर इज नागर शैली में, यानी कि बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। प्यारे दोस्तों अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी, अ, जो ये Only Top Study App है इसको Download कर लीजिएगा और 5 स्टार की रेटिंग भी जरूर करिएगा।
प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग मास्टर PDF लेना चाहते हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, तो मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह है। लिंक पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, PDF आपको तुरंत ही मिल जाएगी मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। सारी PDF एक साथ मिलेगी। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें, ये PDF आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। ठीक है, PDF अगर आपको पसंद आए, वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। अगर आप PDF व्हाट्सएप पर लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर हमें पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज देना, यहाँ से आपको PDF व्हाट्सएप पर भी मिल जाएगी। ठीक है भाई, चलिए thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।